दोस्तों नमस्कार, MCQ चल रहा था, विज्ञान प्रद्योकी का, इसके पहले भूगोल और इतिहास को हो चुका है, प्लेलिश उसी बनी हुए है, आप लोग सारे वीडियो को देख लीजे, देखे इस प्रोग्राम को हम और ज्यादा हाइटेक बनाएंगे, इसलिए हमने एक माट होती या रही है और ज्यादा, तो हम क्यों पीछे रहें और आपको क्यों पीछे रखें दूसरों से, दूसरी बात है कि मुक्च परिक्षा के लिए हमने एक नया चैनल बनाया है, डिस्क्रिप्सन बाक्स में लिंक है, हाला कि इसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊ होगा रखेंगे, लेकिन वुक्यतः, मुक्य परिक्षा से ही संबन्धित रहेगा, इंग्लिश की क्लासे नहीं आपाती है विशुद्ध इंग्लिश वालों के लिए, तो इंग्लिश की क्लासे उसमें आएंगे, हमारी फेकैलिटि उसमें इंग्लिश में पढ़ defendant पहुँच जाएंगे और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें चलिए शुरू करते हैं ट्रिप्स समझोते के इंतरगत बहुत धिक संपदा नहीं माना क्या है अब ये ट्रिप्स समझोता क्या है ट्रिप्स का देखे फुल फार्म क्या होता है ट्रिप्स का फुल फार्म क्या होता है ट्रेड रिलेटेड आस्पेक्ट्स आफ इंटेलेक्च्वल प्रापर्टी राइट्स अर्थाथ बहुत धिक संपदा अधिकारों समझोता है किस से रिलेटेड है तो विश्व ब्यापार संगठन द्वारा या संचालित होता है एक प्रकार की अंतर राष्टी संदी है जिसमें IPR या बहुत धिक संपदा अधिकारों के नियुनतम मानकों को तै किया गया है कि क्या नियुनतम मानक होने चाहिए और कौन-कौन से अधिकार जो है IPR होंगे बहुत धिक संपदा अधिकार होंगे दरसल इसको 1994 में गैट जो है General Agreement on Trade and Tariff जो की विश्व ब्यापार संगठन के उरुगवे चक्र जो की आठवा चक्र कई सारे चक्र हुए कई सारे बैठके हुए जो इसमें आठवा चक्र जो है उरुगवे चक्र उसमें जो है ट्रिप्स समझोता हुआ था 1994 में इसमें साथ प्रकार के IPR को जो Intellectual Property Rights है बहुत धिक संपदा अधिकार है साथ प्रकार के बहुत धिक संपदा अधिकारों को IPR माना गया है यह कौन-कौन से है इनको आप Mains के लिए भी और Pre के लिए दोनों के लिए त्यार रखे क्या कौन-कौन से है पहला तो Copyright और इससे Related जो चीजे हैं दूसरा Trademark तीसरा भोगोलिक संकेतक तीक है Industrial Indication G.I.T.E.G. जिसको बोलते हैं और द्योगिक डिजाइन चो था ठीक है Industrial Design पाँचवा पेटेंट छठा I.C. डिजाइन Intigated Circuit Design जो Intigated Circuit होता है उससे और सात्वा और अंतिम अप्रकासी सूचना का सरक्षन Trade Secret जिसको कहते हैं Protection of Undisclosed Information यह साथ चीज़ें आती है तो आप उत्तर तक पहुँचने में आपको अब कठिनाई नहीं होगी क्योंकि हमने जो साथ बता है उसमें Copyright भी आता है Trademark भी आता है भागोली संचुचेक भी आता है GI Tech जो है तो Eco Mark जो है यही जो है नहीं है बहुत देख संपदा में ट्रिप्स समझोते के अंतरकर निसार गरुना के संदर में सही कथन है निसार गरुना भी इसको बोलते है इंगलिस में निसार गरुना ठीक है यह क्या है तेकि निसार गरुना एक Technology है दोस्तों यह Technology क्या है जो घरेलू कचरे होते हैं जो ठोस अपसिस्ट होते हैं इसको ये बायो गैस में कनवर्ट करता है मेथेन में कनवर्ट करता है इससे जो LPG की जहां डिमांड जादा होती है वो इससे परतिपूरती हो जाती है तो बहुत ही नई टेकनोलजी है किसी भी एक्जाम के लिए आपके महत्पूर है तो बार्क ने भाबा परमान संधान केंद ने ये तकनीकी तयार की है ठोस अपसिष प्रबंधन पर द्योग की है इक प्रकार से तो ये बिलको सही है तूसरा क्या है यह प्लास्टिक अपसिष्ट को बायो डीजल में परिवर्तित कर सकती है गलत है भी बायो गैस में परिवर्तित करती है ठीक है मेथेन गैस में मुक्यता तो प्लास्टिक अपसिष्ट को मेथेन गैस में और वो भी वो प्लास्टिक अपसिष्ट जो बायो डिग्रेडेबल है फिर यह तकनिक अफ्सिष्ट को सीधे ब्यूटेन गैस में बदल सकती है यह गलत है ब्यूटेन में नहीं यह मेथेन गैस में बदलती है दोस्तों अता परंपरागत बायो गैस सेंतरों से अधिक कुशल है यह तो सही है परंपरागत बायो गैस सेंतरों से अधिक कुशल है ल अगला है खाद विकरन सम्बंदित ये प्रशने हैं फूड इर्िडियेशन से सम्बंदित है निम्ण लेखित कत्नों में से कौन सा सही है पूछरा है तो पहला खाद विकरन परद्योक की जो है फूड इर्डियेशन टेकनलोजी की अंतरकत खाद पदार्थों को गामा अधव इक्स रेज द्वाराम पचारत किया जाता है तो ये तो बिल्कुल सही है ठीक है गामा और एक्स क्रेणों के द्वारा उपचारत किया यही इसी को khad विकरन पर दोकी कहते हैं दूसरा चैनलोजी इस विद्म से उपचार नका रात्मक उसुन से प्रभाता करता है बिल्कुल गलत है कोई नकरात्मक प्रभाव नहीं पड़ता बलकि जो नकरात्मक चीज़ें इसको यह सकरात्मक में चेंज करता है इसलिए टेक्नॉलजी जो है अपना याती इससे खाथ-पदार्थों के कुछ गुंड धर्म बदल जाते हैं यही तो इस टेक्नॉलज किरिणे खाथ-परदार्थों को रेडियो एक्टिव बना देती हैं यह गलत है दोस्तों कि इस टेक्नॉलजी की सबसे बड़ी खासियत यही है कि रेडियो एक्टिव कर यही नहीं बनाती है तो इसका जो है किवल एह ही सही होगा दरसल दोस्तों ये खाद विकरण जो है ये किस सिध्धान प्याधारित है ये एक सिध्धान है साइन्स में कि जब किसी जो विनाशकारी जीव है या जीवाण हो है जो खाने को नुखसान बहुंचा रहा है उस पे अगर परियात मात्रा में ऐसी कोई टेकनोलजी द्वारा उनके रासानिक बंधनों को तोड़ दिया जाए तो वे सूक्षमजीव या जीवाण नश्ट हो जाते हैं इसी सिध्धान पर अधारित है खाद प्रदार्थों का विकरण टेकनोलजी तो इसके द्वारा क्या हो जाता है विकरण के द्वारा गामा या एक्स क्रेणों का विकरण करके इनका उपचार किया जाता है और खाने को जो खाद समग्रिया हैं इसको बहुत लंबे समय के लिए परिरक्षित किया जा सकता है तो विक्रित पदार्थों में न तो कीडे लगते हैं नहीं वे सड़ते हैं और इस टेकनोलोजी के दोरा जो महत्पों चीजे हैं जो समय समय पर जिनकी डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और पूर्थी उतनी नहीं वा पाती ऐसे आलू हो गया प्याज हो गया फल जो बहुत ज़्यादा सड़ने के भी चांसे होता हैं इनके तो इनको परिरक्षन इनका किया जा सकता है इस टेकनोलोजी के दोरा अगला प्रश्ण है रक्त क्या होता है सेयोजी उतक होता है कि उपकल्पित उतक होता है कौँ सा उतक होता है तो रक्त जो है ब्लड ये connective tissue है दोस्तों ये इसका उतर कई बार ये प्रश्णा आ चुका है लेकिन चुकि महत्पूर्ण है इसलिए मैंने इसमें शामिल कर लिया सेयोजी उतक है connective tissue है जो रक्त जो है वो रुधिर वाहिनियों में प्रवाइत होता है ठीक और ये तरल सेयोजी उतक है और रक्त के जो तरल भाग है उनको हम plasma कहते है रक्त के तरल भाग को plasma कहते है और इसी plasma में रुधिर जो कडिकाएं होती है वो तैरती रहती है जो blood cells होते हैं वो इसी plasma में ही तैरते है है पूसता है कि मानो शरीर में रक्त की मात्रा स्वस्त मानों के शरीर में रक्त की मात्रा कितनी होती है लगबग पांच से छग लीटर होती है दोस्तों ठीक है अगला कत्हान देंकि बहुत सरल है प्रकास तॉन्सलेशन संबंदित है फोटो सिन्थेसिस नुऐार, प्रित्वी पर कुल प्रकास तॉन्सलेशन का 90% भाग जली पौदों य chỉ वालों द्वार होता है बिल्कु सही है लगबग 90% भाग प्रकास रंस्टेशन का जो जली उपोधे हैं और शेवाल हैं उनके द्वारा होता है जिसमें 85% भाग समुद्र में जो कि समुद्र में शेवाल मुक्तफ पाए जाते हैं उनके द्वारा और 5% भाग जो है नदी और तालाब में जो इस्थित्वनस्पतियां हैं जली पोधे और शेवाल उनके द्वारा होता है और दूसरा जो है 30-35% तापकरम प्रकास रंस्टेशन की उच्चदर है ये भी बिलकुल सही है ये उच्चता मवस्था है इससे अधिक का प्रकास भी हानिकारक है किसी इस्ट्रेंट ने हमसे पूछा था कि क्या फोटो सेंथेसिस ये कृतिम भी हो सकता है बिलकुल हो सकता है कृतिम भी हो सकता है बल्ब आदे की रोशनी में भी पौधे प्रकास असेशन की क्रिया करते हैं ठीक है ना इसका जो है एंसर दोस्तों दोनों सही है सी इसका उत्तरों का लिपिट्स का पाचन निम्लकित में से किसकी उपस्तिती में होता है तो देखे लिपिट्स का पाचन तो मुक्यता लाइपेज करता है यह lipids आंट से निकलता है ठीक है प्रमुख पाचक एंजाईम है ये एक एंजाईम है lipids का पाचण करते हैं लेकिन जो पित रस है यो पित अमल ऑ ठीक है bile juice है इसको bile juice कहते है इंग्लिश में ये भी एक छारी तरल है और इसमें कोई अंजाइम तो नहीं होता लेकिन फिर भी यह लिपिट्स के पाच्चन और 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 सोसन में मायतपूर्ण भूइमका निभाता है लेकिन पेपसिन दोस्तों जो है यह प्रोटीन का पाच्चन करता है प्रोटीन के पाच्चन में महत्पूर्ण हुए का निवाता है तो इसमें जो है उत्तर जो है पित, अमलो, लाइपेस दोनों होगा A और B दोनों इसका उत्तर होगा D इसका सही उत्तर है निम लिखित में से किन शेत्रों में अतिचालकता प्रभाव का प्रियोग किया जाता है अतिचालकता मतलब सुपर कंडेक्टिविटी देखे दोस्तों चालक होते हैं जिसमें करेंड बहती है जो इसमें विद्धुत धारा बहती है उसमें कुछ न कुछ प्रतिरोध पाये जाता है विभिन धातों के तारों का भिन प्रतिरोध होता है तो जो सामान विद्धुत के नियम है जो इलेक्ट्रिक के नियम है इलेक्ट्रिकल्स के जो नियम है वो इसमें लागू होते हैं लेकिन 1911 में एक वैग्यानिक थे केमरलिंग ओंस, नाम याद रखेगा, केमरलिंग ओंस, उन्हों ने देखा एक ताबिक इतार में कि एक निश्यत ताप के नीचे यदि उसको ठंडा किया जाता है, तो उसमें जो प्रतिरोधता होती है, वो शमाप्त हो जाती है, ठीक है, प उपर कंडेक्टी अतिचालकता नाम दिया, क्योंकि ऐसे में जब प्रतिरोध शून्य हो जाता है, तो चालकता क्या हो जाती है, अनंत हो जाती है, ठीक है, याद रखेए कि यह भी आता है, चालकता कितनी होती है, इसकी अतिचालकता कितनी होती है, तो अनंत होती है, प्रत प्रतिरोध होता क्या है सामान इवाशाम दोस्तों प्रतिरोध मतलब विद्दुधारा का प्रतिरोध करना ठीक है जितनी करेंट बह रही है उस करेंट का विरोध करना और जो वास्तविक करेंट है और जो आदर्श करेंट है उसमें अंतर उत्पन हो जाना यही है प्रभाव अब तक लगबग 20 या उससे अधिक ऐसे धातुएं खोजी जा चुके जिसमें एक निश्चित ताप पे नीचे अगर ठंडा किया जाए तो वो अतिचालक प्रभाव उत्पन न करती हैं उस निश्चित ताप को ही क्रांतिक ताप का जाता है क्रिटिकल टंपेचर का जाता है कई बार ये भी पूछा गया है तो इसका उप्योग किसमे क्या जा सकता है धेर सारी उप्योग है अतिचालक के बीना च्छत के विद्धुत उर्जा संचालन बिलकुल सही शक्ति शाली चुमकी छेत्रों की अस्थापना ये भी बिलकुल सही है चिकिस्था शेत पूछा भी जा चुका है कई बार इसका प्रियोग हिदय रोग के उपचार में होता है यह अतिचालक सिधान परी अधारित है magneto-cardiogram एक device है उसकी सहता से हिदय में विद्दुधारा का चैन किया जाता है और उससे जो हिदय घात होता है उसके खत्रे को खतम किया जाता है तो आप देखेंगे वरतमान में जो हिदे उपचार जिनका जिनका होता है एक मशीन उनके हिदे में फिट कर दी आती है तो वो भी अतिचालक सिधान्त पर ही आधारित है जो वरतमान में जो उच्च प्रिदो की यूज की आती हो अतिचालक ता सही है तो इन सभी छेत्रों मे अच्यालक का प्रभाव है डी इसका उत्तर है पोले राइड के संबंद में निंखित कत्नों में से कौन सही है इसका उपयोग रात में सामने से आने वाले वाहन को की तेज रोशनी से उत्पन चकाचो से बचने में किया जाता है देखे पोलराइड की बात करें दोस्तों तो घ्र का मतलब होता है द्रू तो समतल धूईत प्रकाश उत्पन करने की एक बहुत ही महतपूर्ण विदी है व्यवहारिक विदी है सुविधा जनक विदी है तो इसका उपयोग अकसर रात में आने वाले वाहन की तेज रोशनी सुत्पन चकाचोच से बचने में किया जाता है अक्सर आप देखेंगे जो गाड़ी आ रही नहीं नहीं उसमें ये लगा रहता है दूसरा है इसका उपयोग धातों के प्रकाशी है गुडों का अधियन करने दधा किस्टलों के विस्टलेशन करने में होता है ये भी बिल्कुल सही है इसकी सहायता से 3D चित्रों को 3D डायमेंशन चित्रों को त्रियमी चित्रों को देखा जा सकता है ये भी सही है तीनों ही इसके options सही है तो Polaride के संबंद में तीनों options सही है सबी सही है तो दोस्तों आज के लिए इतना ही नीचे दिये गए discussion box में जा करके उस वीडियो को on करके चैनल अवश्य सब्सक्राइब कर लें बहुत बहुत धन्यवाद